पर विचार करना की शंकर भगवान की शिवरात्री साधना की रात्री होती है शंकर भगवान की शिवरात्री एक अराधना की रात्री होती है हमने पहले भी कथाओं में कहा हर महीने शिवरात्री आती है प्रतेक महीने शिवरात्री पड़ती है और प्रतेक महीने की शिवरात्री पर अगर आप से बन सके आप दुनिया में अगर आपके पास में लोग कहें कि यह बहुत गरीब व्यक्ति है बहुत साधरन व्यक्ति है इ इसके पास खुद का मकान नहीं है, इसके पास खुद की प्रॉपर्टी नहीं है, इसके पास खुद की दुकान नहीं है, दोसरे किया काम करता है, इसके पास कुछ भी नहीं है, हम उनसे कहेंगे, बारों महीने शिवरात्री आती है, पांच जगा पर चड़ाई हुई बेलपत आप एक भर्ष बारा शिवरात्री का एक नियम लेलो पाँच जगा पर बेलपत्र समर्पित करना सीख जाओ एक बेलपत्र ये शिवलिंग ये जलादहारी बहुत ध्यान से देखना ये चरण जहां से जल नीचे गिरता है गनेजी का इस्थान कार्तिके जी का इस्थान ये हस्त कमल माता पारवती जी का हाथ हस्त कमल शिवलिंग भगवान शंकर का इस्थान उपर से जो एक एक बून जल शिवलिंग के उपर गिर रहा है शंकर भगवान की पाँच बेटिया जया, विशहरा, शामरीबारी, दवतली, देव बीच में जो एक मोटी सी लाइन है वो शंकर भगवान की छोटी लड़की क्या नाम है अशोक सुंदरी ये पूरे शिवलिंग का वर्ण है, पाँच जगा पर बेलपत्र, पाँच इस्थान पर बेलपत्र, बारो महिने की शिवरात्री, आप दूसरे के आखाम कर रहें, नहीं है नोकरी, नहीं है काम, दूसरे के मकान में रहे हो, खुद का मकान भी न नहीं, बहुत संगर्श की जिंदगी जी रहे हो, ठेला धका रहे, लवरी चला रहे, गाड़ी चला रहे, आटो चला रहे, अपने लिए करने का प्रयास करना, घर में जितने सदसे हैं, बारो महिने शिवरात्री आती है, एक बेलपत्र, अशोक सुंदरी वाली जगा पर, डंडी का मून नीचे की हो, दूसरी बेलपत्र, माता पारवती जी के हस्त कमल पत्र, ये दो पत्ती जो होती है, इस पत्ती के दो भाग शिवलिंग के बीच में हो, तीसरी बेलपत्र, भगवान शंकर के शिवलिंग पत्र, डंडी का भाग आपके विप्रित दिशा में हो, चोथी बेलपत्र भगवान शंकर का जहां से जल बह कर जाता है, जमीन पर जो जल बह कर जाता है, चोथी बेलपत्र उस जमीन के जल पर जहां से वो पानी बह कर जा रहा है, पूरे शिबलिंग को छोड़कर जहां से पानी जमीन पर बह कर जा रहा है, उस इस्थान पर, और प पाउं के पास में पाचवी बेलपत्र समर्पित करना एक शिवरात्री से लेकर बारा शिवरात्री जो एक वर्ष तक कर लेता है एक वर्ष अपनी कड़ी महनत के साथ में महनत पूरी करना और ये पाच बेलपत्र पाच बेलपत्र हर महीने जो शिवरात्री आती है उस पे समर पित करना प्रारम कर दीजिए और मेहनत करना प्रारम कर दीजिए आपको आपके कर्म का फल मिलेगा साल भर के अंदर आप अच्छे बन कर बेड़ सकते। जिसकी डंडी का मुख जहां से पानी बहता है वहां रहे। बहुत ध्यान से सुनना दूसरी बेलपत्र माता पारवती जी का हस्त कमल जो जलाधारी है वहां उसका डंडी का मुख अपनी ओर हो। बेलपत्र चड़ा देने के बाद दो हात में जो तुमारे जल का पात्र है उसको बाबा को धीरे धीरे तीनों इस्थान पर धार थोड़ी थोड़ी चड़ाई है और फिर बाबा का आचमन करकर आई है कोई जिन्दगी में बड़ी विमारी निकलेगी ही नहीं बाबा सुस् अगर प्रदोष का ब्रत नहीं कर सकते प्रदोष के दिन आप ब्रत नहीं कर सकते मानलो आपसे भूका नहीं रहा जाए प्रदोश का अवरत नहीं कर सकते प्रदोश के दिन आप भोके नहीं रिश सकते मंदिर भी नहीं जा सकते दिया भी नहीं लगा सकते तो श्यू महापुराण की कता करती है कि प्रदोश के दिन प्रदोश काल में अपने ही दरवाजे के पास देवदी देव महादेव का इसमरण करका लच्मी की व्रद्धी के लिए कारिसिद्धी के लिए संपदा को प्राप्त करने के लिए आप अपने ही दरवाजे के पास में एक दीप लगा सकते हैं कौन से दिन परदोश के लिए